एक रात अपने घर पर टीचर साक्षी अपने स्टूडेंट्स के एक्जाम पेपर चेक कर रही थी, तबी उसके पती संजय उसके बगल में आकर बैट गया, संजय अपने मोबाईल में मस्त था, गेम खिल रहा था, अचानक साक्षी की आंखों से आसू बहने लगे, वो जोर- तो उसने मोबाईल से बिना आंग खटाय पूछा, कि क्या हूँ असाक्षी, रो क्यो रही हो, मुझसे नाराज हो क्या, साक्षी बोली नहीं, मैं तुमसे नाराज नहीं हूँ, दरसल मैंने स्कूल में परिक्षा के तौर पर, ऐसे राइटिंग में एक बहुती अच्छा व दिखो, एक बच्छी ने क्या लिखा है उसे राइटिंग में, तुम खुद पढ़कर रो पढ़ोगे, संजे ने कहा, अरे मैं थका हुआ हूँ, प्लीज तुम पढ़कर सुना दो, साक्षी ने आसु पहुंच कर पढ़ना शुरू किया, डियर टीचर, मेरा ये ऐसे राइ इतनी कैर करते हैं मोबाइल की, वो मुझसे ज्यादा तो उनके फोन से प्यार करते हैं, मेरे पापा और मम्मी शाम को ठक जाते हैं, लेकिन उसके बाद मेरे साथ वक्त नहीं बिताते हैं, अपने मोबाइल के साथ वक्त बिताते हैं, उनके पास उनके मोबाइल के लिए बह खाना खिला है लेकिन खाना खाते वक्त भी उनके एक हाथ में मोबाइल ही रहता है। कई बार रात में देर से सोती है तो सुबह देर से उठती है और सुबह जब मेरा टिफिन तयार नहीं रहता तो मुझे पैसे देकर कहती है कैंटीन में खा लेना। तो कहते है बेटा इंटरनेट पर सुन लो वो दोनों ही मेरी आदते बिगाड रहे है फिर कल अगर मैं गलत रास्ते पर चले गई तो पूरी दुनिया मुझे गलत बताएगी। इसलिए मेरा हमेशा से सपना रहा है कि मैं भी एक स्मार्टफोन बन जाओ पूरे दिन अपने पापा के हातों में रहूंगी। रात को सोते समय भी उनके आँखों के सामने रहूंगी। सोने के बाद भी उनका हात मुझ पर ही रहेगा। खाना तो नहीं मिलेगा लेकिन हाँ टाइम टू टाइम रिचार्ज होता रहेगा। मेरा पूरा ध्यान रखा जाएगा। मुझे खरोच भी नहीं आने देंगे। जहाँ भी जाएगे मुझे अपने साथ ले जाएगे। हमेशा दोनों के आँखों के सामने रहूंगी। संजय थोड़ा भावुक हुआ लेकिन फिर से अपने गेम में लग गया और साक्षी से बोला कि ठीक है अच्छा लिखा है इसमें रोने जैसा कुछ नहीं है। तुम्हें इतनी सी बात पर रोना क्यों आ गया साक्षी। बी स्ट्रॉंग कमॉन। तो साक्षी ने कुछ ऐसा कह दिया कि खुद संजय भी अपने आपको संभाल नहीं पाया। साक्षी बोली कि संजय ये ऐसे जिसने लिखा है वो अपनी ही बेटी है। दोनों के आसु रुपने का नाम नहीं ले रहे। भगते हुए अपनी बेटी की बेडरूम में गई। देखा कि वो अपने ममी पा खुल दी हमें माफ कर दो अपसे स्मार्टफोन नहीं तुम हमारी आँकों के सामने रहोगी। पूरे परिवार के लिए बहुती भावुपल था। दोस्तों इस कहानी से आपको क्या सीख मिली। कमेंट द्वारा बताए। और अगर आपको लगता है कि ये कहानी शेर करने जैसी है तो तुरंत अपने दोस्तों, परिवार जनों और रिष्टेदारों के साथ शेर कीजे और इसी सुन्दर कहानियों के लिए एमोशनल वीडियो स्टोरीज पेज लाइक कर दीजे और यूट्यूब पर हमें सब्सक्राइब कर दीजे.